तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Manjil Tak पर। फ्रेंड्स, आज की इस video में हम लोग बात करेंगे योग दिवस के बारे में कि योग दिवस के मनाने का उद्देश्य क्या है, इसकी शुरुआत कब से हुई तथा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को ही क्यों मनाया जाता है, इस बार की Theme क्या होने वाली है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, हम योगा के कुछ पोजेज को दिखाएंगे और उससे होने वाले फ़ायदों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप लोग video में लास्ट तक बने रहिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा। चलिए बिना किसी देरी की आज की इस video को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की दौड़ती भागती ज़िंदगी में हर कोई स्वस्थ रहना चाहता है। बीमारियों से खुद को बचाने के लिए लोग ना जाने कितना कुछ करते हैं। एक अच्छा आहार लेते हैं। अब हर किसी को योग करना चाहिए। वहीं कोरोना काल में तो योग की उपयोगिता काफ़ी बढ़ गई है। कोविड से ठीक होने में भी योग की मदद से कई लोगों को लाभ मिला है। हर दिन सुबह उठकर हमें खुद तो योग करना ही चाहिए, साथ ही अपने परिवार के लोगों को भी इसके बारे में बताना चाहिए। हर साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। हर साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है और इस बार भी इस दिन का इंतज़ार हर किसी को बेसब्री से है। तो चलिए इस दिन के इतिहास से लेकर इस साल की Theme तक हर एक चीज़ के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि फ्रेंड्स, योगा डे के मनाने का उद्देश्य क्या है। योग दिवस की घोषणा के पीछे एक ही उद्देश्य है, धर्म जाति से ऊपर उठकर समाज कल्याण के लिए एक शुरुआत करना। योग से जीवन के हर क्षेत्र में लाभ है, इससे कई तकलीफों का अंत है। अतः सभी धर्म एवं जाति में योग के प्रति जागरूकता होनी चाहिए। अब हम लोग जानते हैं कि योग डे की शुरुआत कब से हुई। तो फ्रेंड्स, हर साल पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। इस दिन लोग सुबह से योग करते हैं। 21 जून 2015 को पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। 21 जून 2015 को पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। वहीं संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहल पर दुनिया के लगभग सभी देश स्वस्थ रहने के लिए योग के प्रसार की इस मुहिम में शामिल हुए थे। तो फ्रेंड्स, आपको ये जानना जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को ही क्यों मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसके पीछे का कारण आपके सामने है। 21 जून को हर साल पूरी दुनिया अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाती है। इस दिन की खासियत है कि ये साल के 365 दिन में से सबसे लंबा दिन होता है। 21 जून सबसे लंबा दिन होता है। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध पर सबसे ज़्यादा सूर्य की रोशनी पड़ती है, जिससे ये सबसे लंबा दिन होता है। ऐसे में योग के निरंतर अभ्यास से व्यक्ति को लंबा समय मिलता है, इसलिए इस दिन को योग दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया गया था। योग साधना का महत्व भारत के इतिहास का अभिन्न अंग है। इसका सर्वाधिक प्रचार स्वामी विवेकानंद जी ने किया था। इसके बाद 27 सितंबर 2014 को पीएम मोदी ने योग दिवस की घोषणा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में अपने भाषण में की, जिसके बाद वही 11 दिसंबर 2014 को, ध्यान दीजिएगा, 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की घोषणा की थी। इसके बाद अगले साल यानी 21 जून 2015 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया और तब से हर साल इस दिन को बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। हालांकि कोरोना काल की वजह से पिछले साल 2019 में इस दिन को डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मनाया गया था। ऐसे में इस साल भी इसे डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मनाया जा सकता है। इस बार की जो Theme है फ्रेंड्स वो है we with yoga be at home. हर साल 21 जून को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए एक Theme रखी जाती है, जिसके आधार पर इस दिन को मनाया जाता है। ऐसे में इस इस Theme को कोरोना काल के हिसाब से रखा गया है। अगर हम बात करें 2020 के योगा डे की Theme की, तो फ्रेंड्स 2020 का योगा डे का जो Theme था वो था yoga for health, yoga at home. Yoga for health, yoga at home. और 2021 की जो Theme है वो है be with yoga be at home. अगर हम बात करें 2019 की, तो फ्रेंड्स 2019 की जो Theme थी वो थी क्लाइमेट एक्शन। क्लाइमेट एक्शन। आपके सामने क्वेश्चन उठ सकता है कि फर्स्ट योगा डे की जो Theme है, जो Theme थी वो क्या थी? तो फ्रेंड्स फर्स्ट योगा डे 21 जून 2015 को मनाया गया था और उस समय योगा डे की जो Theme थी वो थी yoga for peace and harmony. Yoga for peace and harmony. इसके बाद फ्रेंड्स हम कुछ महत्वपूर्ण योगा के पोजेज को देखेंगे, yogasan को देखेंगे और उनसे होने वाले फायदे को डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स फर्स्ट आपके सामने पोजा है ताड़ासन। इसमें सीधे खड़े होकर धीरे धीरे अपना पूरा वजन पंजे पर डालते हैं और एड़ी को ऊपर उठाते हैं। इससे हम लोगों को क्या फ़ायदा होता है? तो फ्रेंड्स, इस योग को करने से घुटने, टखने और भुजाओं में मजबूती होती है, साथ ही रक्त का संचार संपूर्ण शरीर में सही से होने लगता है। आपका नेक्स्ट योगासन है शीर्षासन। इसमें क्या होता है, इसमें सिर के बल खड़ा हुआ होना होता है। इसमें सिर के बल खड़ा हुआ जाता है। शीर्षासन करने से सिर में रक्त संचार बढ़ता है, जिससे कि मस्तिष्क अच्छे से कार्य करने लगता है। याददाश्त को सुधारने के साथ एकाग्रता को बढ़ाता है। महिलाओं में रजोनिवृत्ति से संबंधित समस्याओं को भी सुधारता है। नेक्स्ट पोज आपका है त्रिकोणासन। इसमें सीधे खड़े होकर पैरों के मध्य कुछ जगह की जाती है, कमर से नीचे की तरफ झुकते हैं, साथ ही बिना घुटने मोड़े सीधे हाथ से उल्टे पैर के पंजे को एक उल्टे हाथ से सीधे पैर के पंजे को स्पर्श करते हैं। त्रिकोणासन से हमें क्या फायदे होते हैं? तो फ्रेंड्स, इससे चिंता, तनाव, कमर और पीठ का दर्द गायब होता है, पाचन प्रणाली ठीक रहती है, मोटापा यानी कि पेट की चर्बी को दूर किया जाता है इस योगासन से। अगला योगासन है आपका वज्रासन। तो फ्रेंड्स, वज्रासन में क्या होता है कि दोनों पैरों को मोड़कर रीढ़ की हड्डी को सीधा रखकर अपने हाथों को घुटनों पर रखते हैं। यह है आपका वज्रासन। वज्रासन करने से फ्रेंड्स ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है और हार्ट पर अतिरिक्त दबाव नहीं पड़ता है। रीढ़ की हड्डी और कंधे सीधे होते हैं, पैरों की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। आपका अगला योगासन है शलभासन। तो फ्रेंड्स, शलभासन क्या होता है, इसमें पेट के बल लेटा जाता है एवं हाथों और पैरों को सीधा हवा में खोलकर रखा जाता है। ये आपका है शलभासन। तो फ्रेंड्स, शलभासन करने से हमें क्या फायदे होते हैं, इससे आप तनाव से मुक्त होते हैं। तनाव से पाना चाहते हैं निजात तो रोजाना करें शलभासन। यह आसन खासकर धनुरासन किस तरह से किया जाता है, तो फ्रेंड्स इसमें पेट के बल पर लेटकर हाथों से पैरों को पकड़ा जाता है एवं धनुष का आकार बनता है। धनुरासन करने से फ्रेंड्स रीढ़ की जो हड्डी होती है वो मजबूत और लचीली बनती है, पेट से जुड़ी समस्याएं दूर होती हैं। आपका अगला योगासन है चतुरंग दंडासन। चतुरंग दंडासन इसको किस तरह से किया जाता है, तो फ्रेंड्स इसमें उल्टा लेटकर अपने हाथ के पंजों एवं पैर की उंगलियों पर शरीर का पूरा बैलेंस बनाया जाता है।
चतुरंग दंडासन करने से आपके एब्स बनते हैं, रीढ़ की हड्डी, भुजाएं, कंधे मजबूत होते हैं। नेक्स्ट योगासन है फ्रेंड्स आपका भुजंगासन। इसमें उल्टा लेटकर पेट, जांघ, घुटने एवं पैर के पंजे सभी जमीन पर होते हैं और शरीर के आगे का हिस्सा हाथों के बल ऊपर की तरह उठाया जाता है। इसमें हाथ की कोहनी थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है। इसको करने से फ्रेंड्स क्या होता है कि यह आसन सीना चौड़ा करता है और इसे रोजाना करने से आपकी जो लंबाई है वो बढ़ती है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी को international yoga day के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। इसी तरह की नवीनतम जानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके साथ फ्रेंड्स आप यहाँ पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स से रिलेटेड महत्वपूर्ण वीडियोज भी पा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.